Religion आप देख रहे हैं उसको ही बेस मान लिया जाए किसी नेशन का कि धर्म होगा, ये धर्म है तो इसी धर्म के नाम पर देश चल रहा है, उस एक को ऐसा बेस मान लेंगे तब होगा। caste के नाम पर इलेक्शन पूरी तरीके से सक्सेस हो जाए ये जरूरी नहीं है। अगर ऐसा होता तो जो जो लोगों के अपने अपनी जातियों के कैंडिडेट खड़े वो कभी जिंदगी में हारते ही नहीं। जिन भी राज्यों में मुख्यमंत्री महिलाएं बनी है, आप कैबिनेट मिनिस्टर की लिस्ट निकाल के देख लेना, मेल मिलेंगे। Absence of voting rights for women in democracy, महिलाओं को वोटिंग राइट्स ना होना। देखिए gender डिवीजन का मतलब यह है कि मैन घर के बाहर काम करेगा, फीमेल घर के अंदर काम करेगा। हाय एवरीवन, क्या हाल चाल है आप सभी के? सो कैसे हैं आप लोग? I wish कि आप लोगों की NCERT बैक साइड की जो एक्सरसाइज है वो आपको सारी समझ में आ रही होगी। आपको उसके थ्रू ये भी समझ में आ रहा होगा कि क्या कॉन्सेप्ट्स रहे हैं, क्या हमने पढ़ा था, वो सब। देखिए बैक एक्सरसाइज का मतलब ही यही है कि आपने जो कुछ पढ़ा उसका एक क्रक्स आप उसको कॉमन फॉर्म में जब समझेंगे वो समझेंगे क्वेश्चन के आंसर के रूप में। यानी कि इन शॉर्ट कहने का मतलब ये, जब हम कोई क्वेश्चन का आंसर लिखते हैं तो उस लिखने से हमें यह पता चल जाता है कि उस आंसर में जो कुछ हमने लिखा उसके पीछे का क्या कॉन्सेप्ट था। अगर आपको कॉन्सेप्ट याद है आप किसी भी क्वेश्चन का आंसर लिख सकते हैं। बार बार ये जो पूछे जाने वाला कि सर आंसर कैसे लिखे कैसे लिखे, तो उसका पहला स्टेप ही यही है कि आप लिखने की प्रैक्टिस करें। और लिखने की प्रैक्टिस तब होगी जब आपके माइंड में वो कॉन्सेप्ट होगा। कॉन्सेप्ट को पहले याद कीजिए, फिर उस क्वेश्चन को समझिए, उस क्वेश्चन का आंसर लिखिए। That is the best strategy to attempt any any question. बहुत अच्छा जाएगा। क्या करने वाले हैं आज की क्लास में? पॉलिटिकल साइंस का एक और चैप्टर, नाम है Gender Religion And Caste. मैंने आपको ये करवाया था, बहुत प्यार से मैंने आप इस चैप्टर को करवाया था। आज इस चैप्टर का complete NCERT back side exercise जो है हम वो करने वाले हैं। मैं कॉन्सेप्ट का भी थोड़ा थोड़ा आपको इंपैक्ट, थोड़ी थोड़ी झलकियां ऐसा बताता रहूंगा क्या कैसे है। फर्स्ट क्वेश्चन पे आइए बच्चे। फर्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? मेंशन डिफरेंट एस्पेक्ट, ऐसे तरीके या ऐसे पहलू बताने हैं फीमेल लाइफ के जहां पर वुमेन को डिस्क्रिमिनेट किया जाता है, या फिर in short women discriminated in how many ways, या what are the different aspect जहां पर महिलाओं को discriminated, disadvantage and oppressed feel होता है। आपकी बुक में डायरेक्ट आंसर है कि भाई क्या कैसे फील होता है। तो देखिए फर्स्ट पॉइंट आप इनमें से कैसे भी कोई भी फाइव पॉइंट याद रख सकते हैं। सबसे पहले मैंने बताया था आपको लिटरेसी रेट, फीमेल की लिटरेसी रेट, मेल की लिटरेसी रेट दोनों में फर्क है। वुमेन 54% एजुकेटेड है और मेल जो है वो 76%। महिलाओं का जो एजुकेशन का है वो आप देखेंगे वो डिफरेंस यहां से नजर आ जाएगा। इसके पीछे रीजन है कि पेरेंट्स अपने बच्चों में बॉयज को पढ़ाना चाहते हैं, सन्स को पढ़ाना चाहते हैं, पर बेटियों को पढ़ाना नहीं चाहते हैं। जो महिलाओं की जो जॉब्स है, जो फीमेल की जो हायर वैल्यू वाली जॉब्स है, जिनके package one C R two C R है, वो इतनी सी है, और बाकी की जो है ना उनके पास जॉब्स ही नहीं है। तो जो प्रोपोर्शन है, जो रेशियो ऑफ वुमेन है of highly paid and valued jobs क्या है वो बच्चों, इज वेरी वेरी स्मॉल. तीसरा क्या है, इक्वल रेम्यूनरेशन एक्ट 1976, सरकार का एक कानून जिसमें यह था इक्वल वर्क, एक जैसा सेम काम सेम सैलरी, चाहे वो कोई भी gender हो, वहां पर भी महिलाओं को जो है इक्वल वेजेस नहीं मिलते हैं।
हिंदुस्तान में कई इलाकों में पेरेंट्स जो है प्रेफर करते हैं कि उनको बेटे मिले, बेटे पैदा हो, और जैसे उनको अपनी बेटियां का पता चलता है वो उनका अबॉर्ट करा देते हैं, अबॉर्शन करा देते हैं, मार देते हैं, जो कि बिल्कुल गलत है। Such sex selection abortive led to a decline in child sex ratio. और इस तरीके से अगर कोई पेरेंट्स कर रहा है तो उससे क्या हो रहा है बच्चों, एबॉर्शन की वजह से क्या हो रहा है, decline in child sex ratio हो रहा है, जो कि आप जानते हैं डेटा के हिसाब से 919 है। ठीक है, बहुत सारे तरीके के हैरेसमेंट, अगर आप इसको ना करें तो इसको कंटिन्यू कर सकते हैं। ये 5 हो गया, ये 6 हो गया। बहुत सारे harassment, domestic violence, exploitation female bear करती है, फीमेल बर्दाश्त करती है, मेल नहीं करता है। यहां तक कि आप देखेंगे बेटियों को कम पढ़ाया भी जाता है बड़ी बड़ी पढ़ाई पे, मतलब 10th पास करा ले तो बहुत बड़ी बात है, उसके बाद आगे की जो पढ़ाई है, 12th है, बीकॉम है, एमकॉम है, एम उसके आगे आईआईटी कोई पढ़ाई होगी या आईएएस की पढ़ाई होगी या कोई और प्रोफेशनल पढ़ाई होगी, नहीं करवाते हैं। सो ये सारे एस्पेक्ट्स हैं जहां पर फीमेल को एक्सप्लॉइट किया जाता है। याद रहेगा नहीं रहेगा कि भाई क्या याद रखोगे, एजुकेशन लिटरेसी रेशियो, ये जो ड्रॉप आउट रेशियो बताया था वो फीमेल में ज्यादा है, फीमेल के साथ जो आपका exploitation, domestic violence, beating, harassment ये सबसे ज्यादा है। Equal remuneration act, equal work for equal work होना चाहिए, बट नहीं कर रहे हैं। फीमेल में जो है हाई वेट वैल्यू जॉब जो है वो कम है। बढ़ते हैं आगे क्वेश्चन की तरफ। State different forms of communal politics with one example of each. आपको कम्युनल पॉलिटिक्स के बारे में बताना है। मैंने आपको बताया था कम्युनल पॉलिटिक्स क्या होती है। जब religion, religion आप देख रहे हैं उसको ही बेस मान लिया जाए किसी नेशन का कि धर्म होगा, ये धर्म है तो इसी धर्म के नाम पर देश चल रहा है, उस एक को ऐसा बेस मान लेंगे तब होगा। क्या होता है, A religious produces stereotypes of religious communities and belief of superiority of one religion over the other. ऐसा विश्वास पहले से पहले ये मान लेना कि एक्स धर्म है, इसके लोग अच्छे हैं, बी धर्म है, इसके लोग बुरे हैं, और ये जो अच्छा धर्म है इसी के ऊपर देश चलना चाहिए, यही धर्म के लोग रहने चाहिए, यही धर्म जो है अदर धर्म से बड़ा है। ये होता है कम्युनल पॉलिटिक्स। दूसरा क्या है, कम्युनल माइंड। एक कम्युनल पॉलिटिक्स या कम्युनल सोच वाला पर्सन क्या होगा, वो हमेशा चाहेगा कि क्या हो, पॉलिटिकल डोमिनेंस हो of one's another religious community, यानी कि या फिर वंस ओन रिलीजियस कम्युनिटी। वो ये चाहेगा कम्युनल माइंड कि अच्छा मेरे धर्म के लोग ज्यादा हैं, मेरी सरकार में ज्यादा सीटें रहें, मेरे धर्म की चले, बाकी के धर्म जो छोड़ दे या फिर हमारे को स्वीकार कर ले। Use of sacred symbols, religious leaders, emotional appeal, plain fear in order to bring, किस लिए किया जाता है? देखिए आपको आपके धर्म के नाम पर आपको अपील की जा रही है कि आप मेरे धर्म के आप मुझे वोट दें, मैं आपके धर्म को आप मुझे वोट दें। ये सिंबल है दोस्तों। कई पार्टीज ऐसा मान लो, फॉर एग्जांपल अगर किसी पार्टी ने अपना सिंबल ऐसा बना लिया जो धार्मिक हो, तो लोगों को ना चाहते हुए भी उसकी तरफ झुकना पड़ता है। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको एक एग्जाम्पल दे रहा हूं, ऐसा ऐसा है नहीं बट आपको इससे मिल जाएगा।
अब क्या हुआ, मैं एक दिन कहीं जा रहा था तो मैंने देखा एक हमारे ही गॉड्स में एक ही फोटो जमीन पे पड़ी हुई थी। लोग चले जा रहे हैं, लोग चले जा रहे हैं, नहीं ये ठीक है, सबकी अपना अपना विश्वास, अपना अपना फेथ, बिलीव, आस्था है, मेरे को नहीं चला गया, मैंने उठाया भाई, उठा के साफ करके अपनी जेब में रख लिया। क्या है अब वो मेरे लिए क्या है, एक मुद्दा है, एक सिंबल है, उस सिंबल को मैं मतलब ऐसा ना छोड़ू, मेरे तो इमोशनल अपील हो गई। तो ऐसी बहुत सारी अपीलें जो है पॉलिटिक्स में भी यूज होती हैं। कम्युनलिज्म सबसे बुरा तब होता है जब आप इस कदर आप एक religion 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 कर रहे हैं कि उसके वजह से दूसरा religion जो अपने आप को डिप्रेस्ड फील करे, अपने आप को लो फील करे और फिर वो गुस्से में आके दंगा फसाद कर डाले। तो ये होते हैं डिफरेंट फॉर्म ऑफ कम्युनलिज्म। बात करते हैं आगे, state how caste inequalities are still continuing in India. आप कैसे कहेंगे कि हिंदुस्तान में, भारत में जातिवाद आज भी है? जातिवाद क्या होता है, कास्टिज्म क्या होता है? कोई caste का मैं ऊपर, कोई caste का मैं ऊपर, कोई कह रहा है मैं और ऊपर, कोई कह रहा है मैं और ऊपर। तो ये जो ऊपर ऊपर का जो डिफरेंस चल रहा है, इसकी वजह से क्या होता है? तो देखिए सुनिएगा, आज भी देश में बहुत सारी caste और ट्राइब अपने ही caste और ट्राइब में शादी करते हैं। जैसे कि आपने देखा होगा भाई, किसी एक पर्टिकुलर जाति ने अपने जाति के लोगों में करी शादी। अब होती ऐसे ही है, देखिए अब इसे आस्था बिलीव कह रहे हैं लोग, जैसे भी कर रहे हैं, बट बात यह है कि कास्टिज्म इस लेवल पे है कि वो बाहर निकलती नहीं। जैसे आपने सुना लव मैरिज कर ली, अब माँ बाप नहीं एक्सेप्ट करते तो वहां अदर caste होती है, वो एक मुद्दा है। अनटचेबिलिटी आज भी नहीं खत्म हुई है। आप देखिए, इवन मैं अपनी बताऊं, मेरे ही फ्रेंड्स कई बार ऐसा मतलब मेरे को ही बोल देते। अब वो अनटचेबिलिटी ऐसा नहीं है कि सिर्फ टच या कलर की ऐसी होती है, कई और चीजें भी होती है अनटचेबिलिटी। तो कॉन्स्टिट्यूशन ये कहता है अनटचेबिलिटी किसी भी तरह की नहीं चलती। और अनटचेबिलिटी वैसे होती क्या है, जब आप किसी को ये बोले कि ए, हम गोरे हैं तू काला है, जो आपने अफ्रीका में एग्जाम्पल में देखा, आप गांव के मैं शहर का हूं, आप कम पढ़े मैं ज्यादा पढ़ा हूं, आप उस धर्म के मैं इस धर्म का हूं, आप उस जाति के मैं इस जाति का हूं, ये सब बातें अनटचेबिलिटी में आती हैं। ऐसे बहुत सारे ग्रुप्स हैं जिनको एजुकेशन मिली ही नहीं, जिनको पहले से ही एजुकेशन लेना मना था। कई ऐसी गांव में जातियां होती हैं जिनको पढ़ने नहीं दिया जाता, कुएं से पानी नहीं लिया जाता, बस में वो नहीं बैठ सकते। Just like similar example of South Africa, जहां पर अफ्रीकन गवर्नमेंट ने नेटिव्स ऑफ अफ्रीकन के साथ क्या किया था, जब वो पहले एजुकेशन नहीं ले पाए, पहले उनको मना थी, तो वो आज भी पिछड़ रहे हैं। जो इकोनॉमिक स्टेटस की बात करें कई सारे caste में, तो आप देखेंगे क्या मिलेगा कि जो अपर caste है उनको सबसे बढ़िया माना जाता है, दलित और आदिवासियों को सबसे नीचे माना मतलब नीचे माना जाता है, और बाकियों को इनके बीच में रख देते हैं कि आप ओबीसी हैं, आप ठीक है, वो है, ये मतलब सबसे ऊपर सुप्रीम ऐसा मान लिया अपर caste, फिर सबसे नीचे लोअर caste और बीच में ये सारे। आप देखेंगे कि हर caste में कुछ गरीब और पुअर होते हैं, पर सबसे ज्यादा गरीब कहीं पाए जाते हैं तो आपको मिलेंगे क्या, लोअर caste के लोग, अमीर मिलेंगे अपर caste के लोग। समझ में आ रही बात? आप देखिए सुनिए, so although every caste has some members who are rich, कुछ रिच भी मिलते हैं, अपर caste के लोग बहुत ज्यादा रिच मिलेंगे, ओवर रिप्रेजेंटेड मिलेंगे, बड़े बड़े घर, बड़ी बड़ी गाड़ियां, बंगले, गांव में घुसते ही पता लगा लोगे रईस कौन है, और जिनके घर देख के पता चला लोगे कि भाई गरीब कौन है। तो ये वो सारे तरीके हैं जिनकी वजह से caste इनइक्वालिटी पता चलती है। आगे चलते हैं, दो ऐसे रीजन बताने जिससे पता लग सके कि caste alone can not determine election result in India. मैंने आपको चैप्टर में बताया था।
caste के नाम पर बहुत कुछ होता है, पर caste के नाम पर इलेक्शन पूरी तरीके से सक्सेस हो जाए यह जरूरी नहीं है। अगर ऐसा होता तो जो जो लोगों के अपनी अपनी जातियों के कैंडिडेट खड़े वो कभी जिंदगी में हारते ही नहीं, कभी जिंदगी में हारते ही नहीं। समझ आ रही क्यों नहीं आ रही बात? कभी जिंदगी में नहीं हारते। और जिन लोगों ने, जिन भी लोगों ने caste के नाम पर ऐसा बोला कि मतलब मेरा ये वोट बैंक है या कुछ भी है, उनका मतलब ये नहीं होता कि सारे लोग उसको वोट देंगे। इसका मतलब ये है पर्टिकुलर caste के लोग जो हैं उसके मेजोरिटी ऑफ पीपल उसको वोट देंगे। वोट बैंक का मतलब ये होता है। आइए दो रीजन, मैंने तो वैसे बहुत सारे आपको बताए हैं, आप उन्हें देख सकते हैं। No parliamentary constituency in India, Bharat में कोई भी सांसद ले लीजिए, कोई भी विधायक ले लीजिए, कोई भी ले लीजिए, उसको कभी भी किसी एक सिंगल कम्युनिटी की मेजोरिटी नहीं मिली है। आप ये कहते हैं फॉर एग्जाम्पल, आपने बोला सर कि कोई भी एक एक्स caste है उसने सारे ने मिलकर एक ही को वोट दिया, आप चेक करवा लेना। हिंदुस्तान में यह अच्छी बात है कि लोग इतने भ्रमित नहीं होते। अगर अब कोई ऐसा कह रहा तो गलत है। आप सरकारी डेटा उठाएंगे तो आपको पता चलेगा लोग हमेशा ही अपनी चॉइस का इस्तेमाल करते हैं, अपने वोट का इस्तेमाल करते हैं, उसमें वोट डिवाइड होता है। So every candidate and party needs to win the confidence of more than one caste and community to win election. तो इसका मतलब ये है जब एक पार्टी किसी एक पर्टिकुलर caste से वोट नहीं ले पा रही तो उस पार्टी को तमाम caste, तमाम कम्युनिटी, तमाम religion के लोगों से अपील करनी पड़ेगी। किस लिए? To win election. No party wins the votes of all voter of a caste और कम्युनिटी, ये मैंने आपको बताया। So when people say that is the caste is a vote bank, किसी ने बोला ये मेरा वोट बैंक है, सर क्या मतलब है इसका? इसका मतलब है ये जो सामने अगर 50 लोग खड़े हैं ना, इस 50 में से 40 लोग मुझे वोट दे रहे हैं, तब ये वोट बैंक कहलाता है। So it usually means that a large proportion of voters from that caste vote for that party. समझ में आया कि नहीं आया? समझ में आया कि नहीं आया कि मेरे सामने 50 लोग हैं, मैंने अपील करी, मैंने बोला ये सारे मेरे, मेरे वोट बैंक है। आप में से एक उठ के कहता है सर वोट बैंक का मतलब यहां पे क्या हुआ? वोट बैंक का मतलब ये इन 50 में से 40 लोग जो है वो मुझे वोट दे रहे हैं, यही है मेजोरिटी और यही है आपका caste के ऊपर होने वाले इलेक्शन का नतीजा। Now the next question is what is the status of women representation in India's legislative bodies? जो सांसद, जो संसद है, जो विधानसभा है, जो लोकल इलेक्शन है, उनमें फीमेल का क्या रोल है, क्या उनकी सिचुएशन है, वो बताना है पॉलिटिक्स में इन शॉर्ट। सो इंडिया में अगर मैं बात करूं, वुमेन का लेजिस्लेचर में बहुत कम है। हम यहां पर स्कैंडिनेवियन कंट्रीज की तरह नहीं है जहां पर स्वीडन में, नॉर्वे में, फिनलैंड में महिलाओं को पॉलिटिक्स में इक्वली रोल निभाने का, मतलब प्ले करने का मौका मिलता है। जितने मेल सांसद हैं, एमपीज हैं, एमएलए हैं, उतनी फीमेल है। इंडिया में ऐसा नहीं है। इंडिया में मेजोरिटी जो है वो आज भी मेल है, क्योंकि हमारी सोसाइटी आज भी ये बिलीव करती है कि we are male dominated society. यहां पर मेल की चलेगी, पुरुष की चलेगी। तो जो पहली बार आपने देखा, पहली बार कोई रेशियो फीमेल का सबसे ज्यादा अगर कहीं बढ़ा लोकसभा में, तो वो बढ़ा था बच्चों 14.36 और ईयर था 2019 में। 2019 के इलेक्शंस में, यानी कि किसकी सरकार रही होगी? बीजेपी की सरकार रही होगी, राइट। इस इलेक्शन में पहली बार फीमेल को 100 में से 14.36 वोट मिले थे फीमेल को, इतना रेशियो है फीमेल का।
इनका जो स्टेट असेंबली जो एमएलए होते हैं, ये तो हो गया एमपी, ये हो गया एमएलए। एमएलए के चुनाव में इनकी सीटें 5% से भी कम थी। अब आप सोच लीजिए क्या रेशियो है, 95% फीमेल, 5%, 95% मेल, 5% फीमेल, सॉरी उल्टा नहीं करना, ठीक है। जबकि मैंने आपको एक चीज बताई कि हम ह्यूमैनिटी का, हम ह्यूमैनिटी का दो पार्ट देखते हैं, एक तो मेल और एक फीमेल, और यहां क्या हो रहा है 5% और 95% आपका लेजिस्लेटिव असेंबली में है। आप देख सकते हैं कि रेशियो इक्वल बिल्कुल भी नहीं है। हालांकि मैं आपको और भी चीज जानकारी दूंगा करंट की। गवर्नमेंट में कैबिनेट में आप देखेंगे ज्यादातर मेल और मेल मंत्री होते हैं, चाहे महिला बेशक मुख्यमंत्री हो या प्रधानमंत्री हो जाए, समझ रहे हैं? जिन भी राज्यों में मुख्यमंत्री महिलाएं बनी है, आप कैबिनेट मिनिस्टर की लिस्ट निकाल के देख लेना, मेल मिलेंगे तो भाई फीमेल की तो कम से कम तभी बढ़ावा दे लेते, तभी फीमेल आ जाती, तो शायद कुछ एग्जांपल और हमें पढ़ने को मिलते, बट एक्चुअल में मेल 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 रहा, चाहे बेशक आपकी फीमेल प्रधानमंत्री बन जाए। But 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 local government के इलेक्शन में, यानी पंचायत में, म्यूनिसिपैलिटी में, हमने देखा कि महिलाओं के लिए सीट रिजर्व की गई और रेशियो था 1/3 या फिर 33% सीट रिजर्व, यानी कि 100 में से 33 महिलाएं ही लोकल बॉडीज में आएंगी। इस तरीके से आज लोकल इलेक्शन में 10 लाख महिलाएं हैं, 10 लाख महिलाएं। और सेम चीज मैं आपको बता दूं, सेम चीज मैं आपको बता दूं कि जो लोकल इलेक्शन में मिला, जो लोकल गवर्नमेंट में आपने देखा कि 33% क्या है बच्चों, फीमेल्स है। यही सेम रेशियो, यही सेम रेशियो जो है वो कहां मांग रही है आपका लोकसभा में प्लस लेजिस्लेटिव असेंबलीज में, प्लस लेजिस्लेटिव असेंबलीज में। आपकी बुक में एक बात लिखी हुई है जहां पर आप देखेंगे सेकंड पैरा जो आपका राइट साइड में लिखा हुआ है बुक के में, वहां पे क्या लिखा हुआ है, नीचे एक लाइन लिखी है पैरा जब खत्म होता है कि however this bill has not been passed, हालांकि यह बिल अभी तक पास नहीं हुआ है। तो मैं आपको बता दूं सितंबर 2023 में यह बिल पास भी हो चुका है और आने वाले इलेक्शन में इसे इंप्लीमेंट भी कर दिया जाएगा, लागू भी कर दिया जाएगा, यानी कि 33% वाला मुद्दा सॉल्व कर दिया इस प्रेजेंट गवर्नमेंट ने। ये क्यों लागू तब होगा अगले इलेक्शन में, क्योंकि इसके लिए कर-, शर्त रखी गई है। पहली शर्त समझ लीजिए, पहली सबसे इंपॉर्टेंट शर्त है कि यहां पर पॉपुलेशन सर्वे नहीं हुआ है अभी। आप सभी को पता है कि हम 2011 के सेंसस के हिसाब से पढ़ रहे हैं, 2021 में सर्वे होना था, but due to pandemic Covid की वजह से यह सर्वे नहीं हुआ। अब यह सर्वे होगा, उसके बाद ही ये जो है 33% वाला रूल एप्लीकेबल होगा, ठीक है, ताकि भाई एक्चुअल में मिल जाए, क्योंकि आप सभी को पता है कि हमारी सीटें जो हैं विधान इसकी लोकसभा की भी रिड्यूस की गई है, राज्यसभा की भी रिड्यूस की गई हुई है। आएगा टाइम पता चल जाएगी, आपको बता देंगे, ठीक है। आगे चलते हैं।
Mention any two constitutional provision that make India secular state. Simple सी बात है, इंडिया को सेकुलर बनाने की बात है। कोई ऑफिशियल religion नहीं है इंडिया में, ठीक है। संविधान ये कहता है हर कोई, मैं, आप, हमारे दोस्त, जिसका जो religion है उसको चाहे वो अपना क्या करे, उसका पालन करे, पूजा करता है करे, दूसरों को बोले मैं ये धर्म से हूं, कोई दिक्कत नहीं, सब कुछ कर सकता है अपनी चॉइस के हिसाब से। Constitution prohibit discrimination on grounds of religion. अगर कोई ये कहता है कि हमारा धर्म ऊपर है, तेरा धर्म नीचे है, तो संविधान इस बात की परमिशन नहीं देता, क्योंकि India is a secular state. Hindustan में आज तक कोई धर्म ऑफिशियल हुआ ही नहीं है। तो कॉन्स्टिट्यूशन अलाउ करता है स्टेट को भी कि भाई अगर आपको लगता है, आपको दिखता है कि कोई धर्म अपने आप का अपना मतलब इंपैक्ट ज्यादा दिखा रहा है दूसरा का कि मैं ये हूं, तो आप बीच में जाइए, इन्वॉल्वमेंट दिखाइए, इंटरवीन मतलब हस्तक्षेप, इन्वॉल्वमेंट दिखाइए कि ऑल religions आर इक्वल। काहे आप लड़ रहे हैं, काहे आप कह रहे हैं कि आप बड़े छोटे हैं, everyone is equal, every religion is equal. Clear है कि नहीं क्लियर है? क्लियर है कि नहीं क्लियर है? अगले क्वेश्चन पे चले। When we speak of gender division, जब हम gender डिवीजन की बात करते हैं, एक्चुअल में डेंजर डिवीजन होता है ये, हम क्या बता रहे हैं, इसका मतलब क्या है? बायोलॉजिकल डिफरेंस है, तो देखिए बायोलॉजिकल डिफरेंस तो नहीं होता, बायोलॉजिकल होता है कि पैदा हुआ ऐसा, हमने ही तो नाम रखा है लड़का लड़की, ऊपर वाले ने थोड़ी बोला। Unequal roles assigned by the society to man and women, उनको अनइक्वल रोल, अनइक्वल मतलब इक्वल रोल नहीं है कि मतलब कहने का मतलब यह है कि फीमेल हो घर का काम करो, मेल हो बाहर काम करो। Unequal child sex ratio, equal child sex ratio नहीं है, okay. Absence of voting rights for women in democracy, महिलाओं को वोटिंग राइट्स ना होना। देखिए gender डिवीजन का मतलब यह है कि मैन घर के बाहर काम करेगा, फीमेल घर के अंदर काम करेगी, यही फर्स्ट लाइन थी। It is not biological, right, it is based on social expectations and stereotype, ये मैंने आपको बताया था फर्स्ट थर्ड लाइन में, ठीक है। In India seats are reserve for women, आज तक हिंदुस्तान में सीटें कहां रिजर्व हुई हैं? 33%। आंख बंद करते ही याद करिए 33% कहां रिजर्व है? लोकसभा में, एमएलए वाली सीट पे, कैबिनेट पे, या फिर पंचायत राज बॉडीज में, यानी कि आपका जिसे हम क्या कहते हैं, लोकल गवर्नमेंट कहते हैं। क्या कहते हैं? लोकल गवर्नमेंट कहते हैं। Is that understood और नॉट? समझ में आ गया कि नहीं आ गया? आगे बढ़े, बात ज्यादा नहीं करते अपन, सीधा काम की बात, ठीक है। Consider the following statement on the meaning of communal politics. Communal politics के जो आपको समझ में आया उसमें आधार पर उसको समझने के बाद आपको बताना है। मैंने क्या बोला, कम्युनल पॉलिटिक्स क्या होता है? जहां पर दिमाग में यह चढ़ जाए कि मेरा धर्म ऊपर है, मेरे धर्म की चलनी चाहिए, दूसरे धर्म को या तो मेरे धर्म को अपनाना होगा या उसे बाहर जाना होगा। और जहां पर स्टेट गवर्नमेंट भी खुद ये कहे कि हां this religion is much above than the other religions, ऐसा वाला कम्युनल पॉलिटिक्स होता है। तो बताइए, one religion is superior to that of others, बिल्कुल सोच है। People belonging to different religion can live together happily as equal citizen. अलग अलग धर्मों के लोग एक साथ मिलजुल के रह सकते हैं। पहले ही लाइन से, पहला ही पॉइंट से दूसरा आंसर कट जाता है। क्यों? जब एक धर्म ऊपर होगा तो लोग मिलके कैसे रहेंगे?
कैसे मिलके रहेंगे ना? Followers of a particular religion constitute one community. एक धर्म के लोग हैं, दूसरों से अलग होते हैं, ठीक है, तो क्या वो जो एक धर्म के लोग होंगे वो एक समाज में मिलकर नहीं रहेंगे? बिल्कुल रहेंगे, नहीं तो फिर बंटवारा होगा तो फिर अलग सोचोगे, वो नहीं चलती है, ये भी ठीक है। State power can not be use to establish, state power किसी भी धर्म का डोमिनेशन यानी कि उसको बढ़ावा नहीं देगी, ऐसा नहीं। कम्युनलिज्म में बोला जाता है क्योंकि बात कर रहे हैं आप पॉलिटिक्स की, पॉलिटिक्स मतलब गवर्नमेंट, गवर्नमेंट खुद करेगी ऐसा, कैसे कि तुम ऊपर हो तुम नीचे हो, तो ये भी गलत है। तो ए एंड सी निकल के आता है, राइट। किधर है? मजा आ रहा है ना? मुस्कुराओ मुस्कुराओ, डरो मत, मुस्कुराओ। चलो क्वेश्चन है, खा नहीं जाएगा। चलो, which among the following statement is statement about India's constitution is wrong? अच्छा रॉन्ग बतानी है, ठीक है। It prohibit discrimination on grounds of religion, नहीं यार बिल्कुल बोलता है, इससे तो कोई लेना देना नहीं है, ये तो नहीं हो सकता। It gives official status to one religion, अरे कैसी बात की, अरे धोखा दिया, पहली लाइन पहले ही मिल गया आंसर। हमने बोला है India is a secular state, that means no official religion, यही तो है नो ऑफिशियल religion, तो ये कैसी बातें कर रहे हो? So option B is correct, B is correct. चलिए आगे देखते हैं। ओके, लिस्ट मैच करनी है। Person who believes in equal rights and opportunity for women and men, आपने एक टर्म पढ़ी थी फेमिनिस्ट मूवमेंट। फेमिनिस्ट वो लोग होते हैं जो ये बात कहते हैं कि ऑल आर इक्वल, ह्यूमैनिटी में मैन एंड वुमेन है, दोनों बराबर है, जो इक्वालिटी की बात करते हैं। तो ये a person who says that religion is the principal base, यानी कम्युनिस्ट, यानी कि आपका ये अच्छी बात नहीं कर रहा है। A person who thinks that caste is the principal basis of community, caste, caste, casteist. A person who does not discriminate others on the basis of religious belief, secularist. जो कोई धर्म को ऊपर नीचे नहीं मानता, सब इक्वल होता है, तो वो सेकुलरिस्ट होते हैं। तो ये क्या ऑप्शन बन गया है? ए का बी है, टू का ए है, इसका डी है और फोर का सी है। B A D C, B A D C, B A D C, यही है ना, यही है। ओके, बी ए डी सी यही है करेक्ट आंसर। समझ में आया कि नहीं आया? समझ में आया? चलिए आगे बढ़े। ओके बाय, होमवर्क खत्म। चलिए समझा देते हैं होमवर्क थोड़ा सा और दे देते हैं आपको क्या क्या और पढ़ना चाहिए सर हमें। आपको caste इन पॉलिटिक्स और पॉलिटिक्स इन caste, ये दोनों को बहुत अच्छे से पढ़ना चाहिए। मैंने वहां पर बताया कि कैसे caste का यूज होता है, कि भाई आपने बोल दिया कि ये धर्म ऊपर है, इस तरीके से हमने बात करी थी, caste का यूटिलाइज कर रहे थे, सेक्रेड सिंबल्स का यूज किया जा रहा था, religion का था वो, वो भी वो पूरा देख लेना। पॉलिटिक्स एंड caste में क्या बताया? पॉलिटिक्स एंड caste में बताया कि जब caste अपने आप को बड़ा दिखाने के चक्कर में एक दूसरे से क्या कर ले, हाथ जोड़ ले कि हम बड़े हैं, जब एक caste दूसरी caste से आगे बढ़ना चाह रही हो तब वो वाली लाइन है, लास्ट जो पेज पे लाइन है आपको वो पढ़ना है। इसके अलावा आपको कम्युनलिज्म को जरूर पढ़ना है, जहां पर आपको क्या मिल रहा है, कम्युनल पॉलिटिक्स सीखने को मिला कि क्या चीज होती है ये, कि कैसे जब बोला जाए कि एक धर्म ऊपर है, स्टेट खुद चाह रहा है, एक धर्म अपनी चलाना चाह रहा है, ये सब हो गया। वुमेन का पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन ये जरूर याद रखिएगा, ये चीजें जरूर पढ़नी है और दोबारा पढ़नी है, ठीक है। सो कहानी खत्म होती है, मिलेंगे अगली बार, तब तक के लिए बाय, टेक केयर, मुस्कुराते रहिए और ncert को एंजॉय करते रहिए। बताइएगा जरूर कैसा लगा आज का सेशन। मैं सुनना चाहता हूं हर एक्सरसाइज में कि भाई आपको मजा आ रहा है, क्वेश्चन समझने में प्रॉब्लम तो नहीं हो रही है। प्रॉब्लम यही है कि क्वेश्चन समझ में नहीं आता, क्या मैं जब बता रहा हूं तब समझ में आ रही है कि नहीं आ रही। चलते हैं, मिलते हैं अगली बार, तब तक के लिए बाय, सी यू बच्चे।